लेकिन पहले आप अगले आरोपी अमित आनंद का कबूलनामा सुन लीजिए। अमित आनंद ने पुलिस के सामने बयान दिया है और सिकंदर को अपना दोस्त बताया। अमित आनंद ने कहा कि सिकंदर के साथ ही नीतीश से भी मेरी मुलाकात हुई। तीस से बत्तीस लाख में नीतीश ने पेपर लीक की बात की थी और अब सिकंदर की निशानदेही पर ही वो भी पकड़ा गया है। और अब आप सातवें आरोपी का भी कबूलनामा जान लीजिए, वो आरोपी जिसने पेपर लीक किया, इस आरोपी का नाम है नीतीश कुमार। जो बात अमित आनंद ने पुलिस के सामने बताई, सेम वही बयान नीतीश ने भी दिया है। नीतीश ने भी सिकंदर को अपना दोस्त बताया और ये भी कहा कि सिकंदर के साथ ही अमित आनंद से उसकी मुलाकात हुई। अमित से तीस से बत्तीस लाख में पेपर लीक की डील जो है वो फाइनल की गई थी और एग्जाम से पहले बच्चों को आंसर्स रटवा दिए गए। लेकिन जब सिकंदर पकड़ा गया तो उसने अमित के साथ उसको भी पकड़वा दिया। तो देखिए तीनों आरोपियों का आपस में कनेक्शन क्या है, एक दूसरे को तीनों अपना दोस्त बताते हैं। लेकिन सवाल यह है कि आखिर नीतीश कुमार के पास neet का पेपर आया कहां से, असली आरोपी कौन है? बिहार पुलिस इस पूरे मामले की पड़ताल की बात कह रही है। पुलिस को संजीव मुखिया नाम के शख्स की तलाश है और इसका नाम सिपाही और शिक्षक भर्ती मामले में भी पहले भी सामने आया है। बिहार के नालंदा का रहने वाला है। इसका डॉक्टर बेटा शिव कुमार इस पूरे नेक्सस का हिस्सा है जिसे पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। लेकिन शिव कुमार अभी तक, आपको बता दें, गिरफ्तारी की कोशिश तो कर रही है, अभी तक फरार है, अभी तक पुलिस की गिरफ्त में नहीं आया है। अब नालंदा में ज्यादातर लोग संजीव मुखिया के नाम से परिचित हैं। जब IndiaTV की टीम संजीव मुखिया के घर पहुंची तो वहां संजीव मुखिया तो नहीं मिला, लेकिन उसकी मां जरूर मिली। बेटे पर लगे आरोपों पर संजीव मुखिया की मां ने क्या कहा है, आप खुद ही सुनिए।
एक गाँव के कोई लगल होगा।
नहीं बताइए कि संजीव मुखिया आपके बेटे हैं, उन पे आरोप है पेपर लीक का, पुलिस ढूंढ रही है, कहाँ है वो?
हाँ, हमारे बेटे हैं, हम तो कहाँ हम नहीं जानते हैं।
फरार चल रहे हैं।
हाँ, हम नहीं जानते हैं।
उनके बेटे भी डॉक्टर शिव, वो जेल में है अभी।
हाँ,
तो पेपर लीक का आरोप उन पर अक्सर लगता है, शिक्षक बहाली में लगा, फिर neet में भी लग रहा है।
जैसे जैसे कि बेटा तो डॉक्टर है, तो डॉक्टर है तो उसको क्या घर से के क्या करेगा? आपका बिहान काम करे लगे, आपको लगेगा डॉक्टर से काम तो करेगा डॉक्टर आपका काम?
कैसे ये काम करते हैं आखिर, ये इनको पेपर कैसे मिल जाता है? इतना बड़ा नेटवर्क कहा जाता है,
हम वो सब नहीं जानते हैं।
क्योंकि कई परीक्षाओं में इन पे आरोप लगे हैं।
लगावे से क्या होगा? जो कहता है कि दूध का दूध और पानी का पानी होगा, हम वो सब कुछ नहीं जानते हैं। जो भगवान के मर्जी होगा होगा। ये सब एस पी या डी आई जी या दुनिया क्या करेगा, सब तो चोर है।
तो देखिए, neet paper leak का असली गुनहगार कौन है, इस मामले में गिरफ्तार आरोपियों ने अपने कबूलनामे में क्या क्या कहा है ये आपने सुन लिया। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि बिहार के डिप्टी सी एम विजय सिन्हा का वो खुलासा जिससे पटना से दिल्ली तक इस वक्त हलचल मच गई है। विजय सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह दावा किया कि N H A I guest house book करने के लिए जिस मंत्री जी का नाम सामने आया वो मंत्री जी कोई और नहीं है बल्कि खुद तेजस्वी यादव हैं। विजय सिन्हा के मुताबिक तेजस्वी यादव के सरकारी निजी सचिव प्रीतम कुमार ने गेस्ट हाउस में फोन कर सिकंदर कुमार यादवेंद्र के लिए रूम बुक कराया था। विजय सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तमाम बड़े बड़े खुलासे किए। उन्होंने ये तक दावा कर दिया कि प्रीतम कुमार और सिकंदर आपस में रिश्तेदार हैं और यही नहीं, विजय सिन्हा ने यहां तक कह दिया कि सिकंदर लालू यादव का भी करीबी है। लालू जब जेल में थे तो वो उनकी काफी सेवाएं किया करता था। अब तेजस्वी यादव का नाम देखिए सामने आ रहा है, उनके करीबियों का नाम सामने आ रहा है। बिहार पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा पटना में हुए इस पूरे पेपर लीक की जांच कर रही है। इस मामले में कल ये सामने आया था कि जिस गेस्ट हाउस में आरोपी छात्र ठहरे थे वहां एक आरोपी अनुराग यादव के नाम के आगे ब्रैकेट में मंत्री जी लिखा गया था। उसके बाद बिहार सरकार ने यह जांच कराया कि आखिर ये मंत्री जी हैं कौन। जांच रिपोर्ट जब मिल गई तो आज विजय सिन्हा ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। विजय सिन्हा ने यह कहा कि तेजस्वी के सरकारी निजी सचिव प्रीतम कुमार ने ही एन एच ए आई के गेस्ट हाउस में एक बार नहीं बल्कि दो दो बार फोन किया। पहली बार जो उनका कॉल है वो गया एक मई की रात नौ बजकर सात मिनट पर। तब वहां पर मौजूद पी डब्ल्यू डी विभाग के कर्मचारी ने उनकी रिक्वेस्ट नहीं मानी, लेकिन प्रीतम कुमार ने दोबारा कॉल किया चार मई को सुबह आठ बजकर उनचास मिनट पर दूसरी बार फोन किया। इस बार सिकंदर कुमार यादवेंद्र के नाम पर कमरा बुक हो गया। रूम चार और पांच मई के लिए बुक हुआ, यानी कि दो दिन के लिए रूम की बुकिंग कराई गई। पांच मई को ही neet का एग्जाम हुआ, जिस दौरान पटना में पेपर लीक हो गया।
एक मई को तेजस्वी यादव के आप सचिव प्रीतम कुमार के mobile number seven four double eight zero six one eight one three से रात्रि नौ बजकर सात मिनट में पथ निर्माण विभाग में कार्यरत प्रदीप कुमार के मोबाइल नंबर चौरानवे तीस छियालीस निन्यानवे चौबीस पर N H I guest house में सिकंदर कुमार जादवेंदु के लिए कमरे की बुकिंग कराने के लिए फोन आया था। उस दिन प्रदीप कुमार इस पर कोई संज्ञान नहीं लिया। फिर चार मई को सुबह आठ बज के उनचास मिनट में प्रीतम कुमार के मोबाइल नंबर सात चार
कितने बजे? चार मई को,
ए अट्ठासी जी
चार मई को कितने बजे?
चार मई को सुबह आठ उनचास बजे प्रीतम कुमार के mobile number seven four double eight zero six one eight one three वही नंबर से प्रदीप कुमार के मोबाइल पर कॉल कर सिकंदर कुमार जादवेंदु के लिए कमरे के बुकिंग के लिए स्मारित किया गया। इस बार पथ निर्माण विभाग में कार्यरत प्रदीप कुमार द्वारा एन एच आई के गेस्ट हाउस में सिकंदर कुमार के नाम से बुकिंग के लिए पदस्थापित कनीय अभियंता को व्हाट्सएप पर मैसेज भेज दिया।